फकर जमान में आके प्लीट सम अन्विलिबल शॉर्ट्स लंबे लंबे चख्के मारे जो उनका गृप है उससे पता लगता है कि एनरा इस और सो बाटम हैंडिक प्लेयर इस सारे चख्के जो देखनी मिले वो सारे मेंड़िकेट या बेड़ॉन के तो लीजिए जनाब फकर जमान की पावर हिटेंग के बाद फकर जमान को इस वाक्ती टीटिका सबसे खतरनाक बल्लेबास का है फकर जमान की शांदार बैटेंग के बाद सच अंटर डॉलकर का मुकमा इंटर्विव आगे चल कर इसी वीडियो में आप दोस्तों से शेयर करने जा रहे हैं लेकर वीडियो की मज़ीद तफसील में जाने से कबल हमेशा कितरा नहीं आने वाले दोस्तों से चोटी से रिक्वेस्ट का मारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल लेगन भी प्रेस कर लें यहां दोस्तों यहां पर आपको मुकमाल तफसील से अगाह करते च चारगर दिया जिसके ताकों में पाकिस्तान टीम शुरू में मुश्किलात में फास गई जिसके बाद आए माया नाज ओपनर बैट्समेर फखर जमान जो आज कल मीडर आजन में बैटिंग कर रहे हैं जिन्होंने आते ही गिरोंड के चार उत्रफ शोट केल कर अपने बैट्समेर का मानना है कि जब फखर जमान चलते हैं तो और किसी के चलने की बारी तक रही आती जी हाँ दोस्तों सचेंट डॉलकर का मानना है कि फखर जमान एक ऐसे प्लेयर है जिस दिन उनका दिन होता है तो अकेले दम पर ही कोई भी बड़ा टार्गेट हो अचीव कर सक देखते हैं और फखर जमान हमेशा ही एक मैच विनर प्लेय रहे तो अगर आप भी हैं सचेंट डॉलकर और फखर जमान के सचे फैन तो इस वीडियो को लाइक करके प्यारा सा कॉमेंट्स कर दें थेंक्स पर वाचिंग अला हाफिज